ऐसी धातु का उदाहरण दीजिए जो kamre ke tap per drav होती है, यानी कि कमरा का जो तापमान है उस पर जो है द्रव यानी जल के रूप में होती है, चाकू से आसानी से काटी जा सकती है। अब ऐसा धातु का उदाहरण देना है जिसे हम चाकू से काट सकते हैं। उष्मा की सबसे अच्छी चालक होती है, यानी कि इस होकर उष्मा सबसे अच्छी जो है, उष्मा की सबसे अच्छी चालक होती है, ऐसा धातु का उदाहरण देना है। उष्मा की कुचालक होती है, यानी कि उष्मा इससे होकर प्रवाहित नहीं होता है। ये प्रश्न जो है क्लास टेन साइंस से है और ये है chemistry से और ये है एनसीईआरटी बुक से। तो यहाँ पे जो है हमें ऐसे धातु का उदाहरण देना है, धातु का जो kamre ke tap per drav होती है, यानी कि कमरा जो मेरा कमरा का जो तापमान रहता है उस पर वह द्रव के रूप में रहता है। अगर उससे कम हो तो ठोस बन सकता है, लेकिन कमरा के जो तापमान है उस पर वह द्रव रहेगी। तो कौन सा धातु है? तो वो है पारा। कौन सा है? पारा। तो यहाँ पर हम लिखेंगे उत्तर में पारा। पारा, पारा एक ऐसी धातु है जो kamre ke तापमान पर जो है द्रव के रूप में रहती है। देखिए पारा, पारा, आप जो ये पिक्चर देख रहे हैं यही है पारा, जो कमरा के तापमान पर द्रव के रूप में रहती है। अब देखिए चाकू से आसानी से काटी जा सकती है। अब आपको ऐसा धातु का नाम बताना है जिसे आप जो है चाकू से आसानी से काट सकते हैं। तो कौन सा वो धातु है? तो वो है सोडियम। कौन है? सोडियम। सोडियम, सोडियम एक ऐसा धातु है जिसे आप चाकू से आसानी से काट सकते हैं। ये जो आप तस्वीर देख रहे हैं ये सोडियम का, यही है सोडियम जिसे आप आसानी से जो है चाकू से काट सकते हैं और यह एक धातु है। अब देखिए उष्मा की सबसे अच्छी चालक होती है, ऐसे जो है धातु का नाम बताना है जो उष्मा का सबसे अधिक चालक हो, तो वो है चांदी। कौन है? चांदी। तो यहाँ पर लिखिए चांदी, चांदी, चांदी आप जानते हैं चांदी का जो है आभूषण भी बनता है। तो चांदी जो है उष्मा का सबसे अच्छा चालक है। अब देखिए उष्मा की कुचालक होती है, यानी कि इस होकर जो है उष्मा प्रवाहित नहीं होता है। तो कौन है ये? और ये धातु है, तो कौन सा है? तो वो है एस्टेटिन। क्या है? एस्टेटिन, एस्टेटिन, एस्टेटिन। ये आप तस्वीर जो देख रहे हैं यही है एस्टेटिन और ये जो है उष्मा की कुचालक है और ये एक धातु है।